यूं तो उत्तर प्रदेश का चुनाव जातिगत रणनीति बनाकर ही जीता जाता है, लेकिन चुनाव में मुख्य भूमिका जिन दो जातियों की रहती है वह है ब्राह्मण और दलित। इन दोनों वोट बैंक पर सभी राजनीतिक दलों की खास नजर रहती है। अब भगवान परशुराम की 108 फीट की प्रतिमा लगाने का दावा करने वाला और ब्राह्मणों के हक की लड़ाई लड़ने वाला ब्राह्मण संगठन भगवान परशुराम चेतना पीठ सूबे का सबसे बड़ा ब्राह्मण संगठन बन चुका है। इसी क्रम में संगठन ने महिला मोर्चा बनाया है, जिसकी राष्ट्रीय अध्यक्ष स्मिता शर्मा को बनाया गया है। हमारे संवाददाता ने स्मिता शर्मा से खास बातचीत की।
भगवान परशुराम चेतना पीठ जो उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में भगवान परशुराम की 108 फीट की प्रतिमा लगवाएगा। सभी राजनीतिक दलों की नज़र इस संगठन पर है, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा ब्राह्मणों का जुड़ाव इस संगठन के साथ हो रहा है और दूसरी ओर संगठन भी अपना दायरा बढ़ा रहा है। संगठन ने महिला प्रकोष्ठ बनाया है और उसकी राष्ट्रीय अध्यक्ष स्मिता शर्मा जी को बनाया है, जो हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद है। स्मिता जी, आपको राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया गया है महिला प्रकोष्ठ का, आपकी प्राथमिकताएं क्या रहेंगी?
देखिए, इस प्रकोष्ठ का राष्ट्रीय अध्यक्ष होने के नाते पहले तो मैं महिला हूँ, तो महिला एक महिला ही दूसरी महिला के दुख दर्द को समझ सकती है, उसके उत्थान के लिए अच्छा काम कर सकती है। तो मेरी प्राथमिकता यही है कि जो भी गरीब ब्राह्मण महिलाएं हैं उनके उत्थान के लिए काम हो, उनकी शिक्षा के लिए काम हो। जो भी गरीब बच्चियां हैं जिनके विवाह में दिक्कत आती है, हम लोग उनके विवाह के लिए प्रयास करते हैं। बहुत सी बच्चियों की शिक्षा के लिए प्रयास कर रहे हैं, उनको दे रहे हैं, चिकित्सा की सुविधाएं दी जा रही हैं, उनको रोज़गार दिया जा रहा है। तो चिरंजीवी भगवान परशुराम चेतना पीठ महिलाओं के लिए अनेक दिशाओं में काम कर रहा है और हमने विगत चार माह में बहुत भागीदारी बढ़ाई है अपने संगठन में महिलाओं की।
सीधे तौर पर देखा गया है अमूमन कि संगठन में महिलाओं को बहुत बड़ी जिम्मेदारी नहीं दी जाती है, लेकिन आपको इतनी बड़ी जिम्मेदारी मिल रही है और जिस तरीके से संगठन के साथ ब्राह्मणों का जुड़ाव हो रहा है, आपको क्या लगता है इतनी बड़ी जिम्मेदारी है, किस तरीके से कार्य करेंगी कि ब्राह्मणों की महिलाओं के लिए क्या प्राथमिकताएं रहेंगी, किस तरीके का आपका कार्य रहेगा, क्या मौके पर जाएंगी जैसे संगठन के अन्य लोग जाते हैं?
जी बिल्कुल, जहां भी किसी भी महिला को ज़रूरत होगी मैं खुद उसके सामने जाऊंगी, वहां पे जिस भी तरह से सहायता होगी मैं करूंगी और हमेशा खड़ी रहूंगी हर महिला के लिए। किसी
एक प्रश्न है, 2022 में उत्तर प्रदेश के चुनाव हैं और कहीं ना कहीं भगवान परशुराम चेतना पीठ के बैनर तले लाखों ब्राह्मण उत्तर प्रदेश के एकत्र हो रहे हैं। क्या किसी राजनीतिक पार्टी से आपकी बात चल रही है या ये संगठन राजनीतिक है?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल भी नहीं। राजनीति से चिरंजीवी भगवान परशुराम चेतना पीठ का कोई भी संबंध नहीं है। हम एक सेवा का भाव लेकर के चल रहे हैं और इसी को लेकर के चलते रहेंगे जब तक हमारी सांसें हैं। ये संगठन रहेगा और निरंतर सेवा के प्रयास करते रहेंगे हम लोग। और फिर से कहूँगी, किसी भी राजनीतिक पार्टी से हमारी बात चल रही है, ना इसका किसी राजनीतिक पार्टी से कोई संबंध है।
धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। तो ये स्मिता शर्मा जी थी जो महिला प्रकोष्ठ की राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाई गई हैं भगवान परशुराम चेतना पीठ की। उनका साफ तौर पे कहना है कि ये संगठन सामाजिक है और ब्राह्मणों के उत्थान के लिए है, इसका किसी भी राजनीतिक पार्टी से कोई संबंध नहीं है और सीधे तौर पर संगठन जिस तरीके से ब्राह्मणों की मदद कर रहा है उत्तर प्रदेश में, अब कहीं ना कहीं महिलाओं को भी वो मदद मिले, इसके लिए स्मिता शर्मा जी ने जिम्मेदारी संभाली है। कैमरा पर्सन हमजा के साथ पुनीत मोहन, ANB news, Lucknow.
देश दुनिया की खबरों के लिए ANB News को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।